के इस चैनल में सभी अभ्यर्थियों का स्वागत है। जो भी अभ्यर्थी हमारे चैनल के माध्यम से जुड़े हुए हैं तो देखिए दोस्तों, सीटेट दिसंबर वालों के लिए एक बड़ी अपडेट सामने उभर के आ रही है। जिस प्रकार से शिक्षक बहाली की प्रक्रिया रुक गई थी बीच में ही और अब कहीं ना कहीं शिक्षक बहाली की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। तो ऐसे में खबर आई है कि पहले एन आई ओ एस डी अब दिसंबर सीटेट अभ्यर्थी बिहार शिक्षक बहाली में। जी हाँ दोस्तों, बड़ी अपडेट सामने उभर के आ रही है। कहीं ना कहीं जो सीटेट अभ्यर्थियों ने पाँच जून को जो भी आंदोलन किया था गांधी मैदान में, उसका कहीं ना कहीं असर दिखता हुआ नजर आ रहा है। और साफ तौर पे अभ्यर्थियों ने ये भी आरोप लगाया है कि जो नोटिफिकेशन निकाला गया था उसमें ये बात रखी गई थी कि अंतिम बहाली के अंतिम समय तक जो भी सीटेट अभ्यर्थी हैं वो आवेदन कर सकते हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं अब ये भी मुद्दा सामने उभर के आ रहा है। तो देखिए, आज मुजफ्फरपुर वरिष्ठ संवाददाता ने ये खबर काफ़ी प्रमुखता से दिखाई है। सीटेट केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने फिर से शुरू होने वाली शिक्षक बहाली में मौका देने की मांग तेज कर दी है। संभव 2019 में आयोजित सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने डीएलएड के साथ आवेदन का मौका देने की मांग उठाई है। आपको बता दें कि एनआईओएस का फैसला आने के बाद शिक्षक बहाली में एनआईओएस को मौका देने की बात कही जा रही है। ऐसे में दिसंबर सीटेट पास अभ्यर्थी ने भी शिक्षक बहाली में भाग लेने की गुहार लगाई है। प्रारंभिक शिक्षक बहाली को लेकर अभ्यर्थियों का कहना है कि उन्हें भी शिक्षक बहाली में आवेदन करने का मौका दिया जाए। इसे लेकर शुक्रवार को गांधी मैदान में अभ्यर्थियों ने इकट्ठा होकर आंदोलन किया है। सभी की केवल एक ही मांग है कि दिसंबर सीटेट को भी शिक्षक बहाली में मौका दिया जाए। उनका कहना है कि 12 दिसंबर 2019 को जारी संचिका में बिहार शिक्षक नियोजन संबंधित कई निर्देश दिए गए हैं। इसमें दर्शाया गया था कि शिक्षक नियोजन के लिए आवेदन देने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थियों के लिए शैक्षणिक व प्रशैक्षणिक उत्तीर्ण परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। अब देखना यह होगा कि गांधी मैदान में हुए अभ्यर्थियों के धरना प्रदर्शन तथा आंदोलन सीटेट दिसंबर को शिक्षक बहाली में शामिल करवाने में कितना कारगर सिद्ध होते हैं। तो बिग अपडेट सामने उभर के आ रही है सीटेट अभ्यर्थियों के लिए। और अब सीटेट दिसंबर अभ्यर्थियों की भी मांग उठने लगी है। जिस प्रकार से शिक्षक बहाली की प्रक्रिया बीच में ही रोक दी गई एनआईओएस डीएलएड के कारण, अब एनआईओएस डीएलएड का मुद्दा जो है वो क्लियर हुआ है। और इसके बाद अब कहीं ना कहीं ये बात सामने उभर के आ रही है कि अब हमें ये देखना होगा कि क्या ये जो आंदोलन है ये सफल होता है सीटेट दिसंबर अभ्यर्थियों का। और सीटेट दिसंबर अभ्यर्थियों की एक मांग है भाई कि उन्हें भी शिक्षक बहाली में जो है वो शामिल किया जाए। ऐसा भी बड़ी अपडेट सामने उभर के आ रही है कि अब दिसंबर सीटेट पास जो अभ्यर्थी हैं उन्हें भी शिक्षक बहाली में मौका दिया जाए।
तो बड़ी अपडेट है पल पल की खबर के लिए चैनल के माध्यम से जुड़े रहिए, क्योंकि जो भी अपडेट आती है हम सीधे अपने चैनल के माध्यम से पहुंचाने की कोशिश करते हैं। साफ तौर पर लिखा गया है भाई कि पहले एनआईओएस डीएलएड अब दिसंबर सीटेट अभ्यर्थी बिहार शिक्षक बहाली में। तो कह सकते हैं कि भाई शिक्षक बहाली को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने उभर के आ रही है। तो पल पल की अपडेट के लिए चैनल के माध्यम से लगातार जुड़े रहिए और जो भी खबर होती है उसे पाने के लिए चैनल को प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बिग अपडेट है कि सीटेट दिसंबर अभ्यर्थियों अभ्यर्थियों ने भी देखिए इसको लेकर केस करने की बात कही है। अब देखना यह होगा कि अगर सीटेट दिसंबर अभ्यर्थियों को भी मौका मिल जाता है शिक्षक बहाली में तो कहीं ना कहीं शिक्षक बहाली में कंपटीशन बढ़ जाएगा, कट ऑफ जो है वो काफ़ी हाई हो जाएगा। अब तो खैर आने वाला समय ही बताएगा क्या कुछ होता है, लेकिन फिलहाल राहत भरी खबर है सीटेट दिसंबर अभ्यर्थियों के लिए। तो जो भी सीटेट दिसंबर अभ्यर्थी जुड़े हैं तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करना ना भूलें और पल पल की खबर के लिए लगातार चैनल के माध्यम से जुड़े रहिए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।